ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ्था नमस्कार आज पॉलिटॉक्स के साथ बाचीत करने के लिए एक खास मेहमा नमाजसर्थ मुझूद हैं तो साथ बार से लगातार विदायक हैं पूरुमंती रह चुके हैं और अभी उपनेता पर्तिपक्स रहेंदर अटूर साथ प्ञार आज बात करते हैं देश और दुनिया में चाहिए कोरना महसन कट गई तो सिर्फ आपका भूत में आप चिक्रसा मंत्री पीरेच चुके हैं और पंचारिध राज मंत्री पीरेच वरेचिक है औराज सबसे हादर जो काम होगा इन दो में था इसको आप किस तरी के से देखते हैं क्या और होना चीता जो नहीं हुआ और क्या वेस्विक महामारी है जिसने पूरी दुनिया को अपने अगोस में समेटा है राजस्तान की विधानसभा में विधानसभा का बजट सत्र के अंदर जब पहली बार चीकिसा मंतरी जी ने सुचना दीख एक इटली का एक प्रेटक के में करोना के अलक्षन पाए गये तो हम लोगों ने ये कहा था कि ना सवाल करेंगे ना टिकाटिपनी करेंगे सरकार के हर कदम के साथ इस वेस्पिक महामारी से ने पढ़ना के लिए हम खड़े होंगे पर कालांतर के अंदर जो रनिती बनी लोक डाउन के दूसरे तीसरे फेज के अंदर जिस परकार की राज़िती होने परारंब हो गई मैं समझता हूं कि वो राज़िती नहीं होती तो जाधा बहतर होता सरकार ने दावा किया कि 9 क्रोड से जाधा लोगों की स्क्रीनिंग करवा ली आज प्रवासी लोग जितने आये हैं लोग करॉंटाइन सेंटर में करॉंटाइन होने के बाद छोड़ छोड़ के भाग रहे है हमारी वेवस्ता में कहीं न कोई कमी है और प्रती दिन मुख्यमंदर जी लांचित करना चाहते है और अब तो अभ्यान चोड़ा है स्पीक अप इंडिया अपनी नेता के साथ और लोग नाउन जो माने मोदी जी ने कहा किया आज मैं कह सकता हूं कि वेस्ट विक स्टर पर इस वेस्ट विक महामारी से निपटने के लिए जो काम देश के परधान मंतरी आदरनी नरंदर मोदी जी ने किया यह मैं नहीं कह रहा एक सर्वे हुआ गेलब जैसी अंतरा राश्ची कंपनी ने सर्वे किया ब्रेटेन और अमरिका की एक कंपनी ने सर्वे किया किस विकसित और विकास सील देशों में करोना की वेस्विक महामारी के परबंदन के लिए किस परकार के स्टेप्स उठाएगे और किस परकार की लोगों ने उसके साथ अपने अपने आपको जोड़ा उसमें हिंदुस्तान पहले नंबर पर आया हमारे देश के परधानमंत्री जी ने जो स्टेप्स उठाए जो कदम उठाए उनकी सराना वेस्विक स्टर पर हुई और आज उसी पर कह रहे हैं कि आनन फानन के अंदर लोकडाउन हुआ लोकाउट हुआ और अमारे राज़े के मुख्यमंत्री जी पहले अपनी पीट तफ़वा रहे थे तो उन्होंने देश में पहली बार लोकडाउन लोकाउट किया और आज उसी पर स्वाल खडा कर रहे हैं मैं समझता हूँ इस वेस्विक महामारी में राज़ेती नहीं हो के अंदर सरकार और राज़े सरकार ये चीकिसा राज़े सरकार के लिष्ट के अंदर स्टेट लिष्ट का सबजेक्ट है पर इसके अंदर राज़ेती नहीं होकर इस वेस्विक महामारी में दोनों हाथ मिला कर काम करते इसके प्रणाम बहुत अच्छी आते हैं पर हम हर एक चीज के अंदर राजनी करना परारम कर दें तो मैं समझता हूं इस प्रकार के मामले के अंदर इस प्रकार की राजनी करने से बाज आना चाहिए राचवरुसब मन्रेगा में अभी रास्तान के नंबर वन वो चला 40 लाग सर्मी कोको में रोजगार देने का दावा सरकार कर रही है और साथ में मान कर रही है कि एन सरकार से लगाता है कि इसका जो कारेकाल 200 का करा जाया 100 की वज़ाये मान दे बढ़ाया जायाए इसको लेकर आप क्या सो देखिए अभी भी इसी करोना के इसी समय के अंदर आपने देखा होगा मनरगा की मजदूरी के अंदर लगबग 18% की बडोतरी की है राज्य सरकार के पास 2875 क्रोड रुपे मेट्रिल कंपोनेंट और लेबर कंपोनेंट के बेजें 71 क्रोड रुपे के अंदर सरकार में जो पुराने अब तक लंबी थे वो भी के अंदर सरकार ने राज्य सरकार को दिये है राज्य के अंदर सरकार का खुद का ये मानना है कि मनरगा से आज सर्मिक की गडबडाई अर्थ वेवस्ता के अंदर वो एक रामबांट सिद हो सकता ह निश्चित तोर पर राजस्तान के अंदर मनेरगा के अंदर जो मजदूरू की संक्या बढ़ी है मुझे परसंता है मैं उसके लिए उपमुक्य मंतर जी को धन्यवाद भी देना चाहूंगा और यह 200 दिवस को 200 दिवस किया जाए सिद्धानतिक ग्रूप से हम लोग भी इसके लिए प्रयास रते हैं और के अंदर सरकार से हमारा भी आग्रा है के 200 दिन किया जाएं पर आज की तारीक में जब विस्व का सबसे अधिक तापमान राजस्तान में हो चूरू में हो और लगातार पूरे देश के अंदर तापमान के अंदर चूरू और गंगानेगर एक नमबर पर हो उसमें मैंने लिखित में अग्रे किया है मुख्यमंतर जी से मनेरेका का समय च्छे बज़े से एक बज़े के जाए च्छे बज़े से ग्यरा बज़े करें इसका टास्क को 33% और कम करें और इसके साथ साथ वहाँ च्छाया का इंतिजाम हो चोटे बच्छों के लिए पालने और दूसरी चिज़े का इंतिजाम हो सेनिटाइजिंग वहां हो वहां सोचल डिस्चंसिंग हो जिसके दजियां उड़ रही है निश्चित तोर पर यह काम और करना चाहिए एक रचनात्मक काम है आज प्रवासी सर्मिक और सर्मिक सबसे ज़्यादा पीडित इसी समय में इस कोविद 19 से हुए हैं उनको इस समय क इस प्रगार संबल दें हमारा सब की कोशिस होनी चाहिए हमारी भी कोशिस रहेगी हमें सरकार की मांग के साथ अपनी बात को के अंदर सरकार तक पहुचाएंगे इसको एक लाइन में अगर तो मुझे अगर कोई कहे तो मुझे अनको दस में से साड़ी दी नंबर देना चाहूंगा पासिंग मार्क देना चाहूंगा पहले चर्ण के अंदर उन्होंने मिटिंगी भी की अभजन परतियों से बात भी की पर बात खूब हुई पर निचले स इस तर पर जो क्रियानमन है उसमें कमी इसलिए रही कि जब हाथ पैर नहीं हो तो मनुश्य क्या करेगा जब चिकिस्कों के आज लगबग 2200-2300 पद खाली हो जब पेरामेडिक्स के लगबग 28000 पद खाली हो और जब हमारे पास आधार बूत सरंचना ही नहीं हो हमारी जाँच आज की तारिक में जब वो कह रहे हैं कि हम 15000 के आंकड़कों जाँच को पार कर रहे हैं आज भी आप प्रती दिन समाचार पत्र उठालो 5000-6000 जाँचें बहुतर गंटें से ज़्यादा तक नतीजा नहीं आता अब इस प्रकार की बीमारी जिसका वाइरस बिल्कुल छूट से चलता है एक दूसरे से संकर्मित हो सकते हैं उसमें हम जाँच के बाद जाँच जब करते हैं तब हमें लगता है कि प्रारंबिक तोर पर इन्फलोजा लाइक इल्लेस के साथ-समें इस प्रकार के लक्षन है और उस जाँच की रिपोर्ट में देनी होने से कितने जगह पर यह फैलता है किस प्रकार के कॉरंटाइन सेंटर बना रखे हैं किस लिए उन्होंने दावा किया हमने 9 क्रोर से जादा मराजस्तान की आबादी से भी डेड़ बुना जादा उन्होंने स्क्रीनिंग कर दी किस से बड़ा दुर्बागय कुछ नहीं हो सकता लेकिन एक्ट्व मरीजियों के हमारे यहां लगातार स्थिर्ज बनी है लगवर तीन जार के आस्वाद चली फिते पांस दिन से और प्रधान मंतरी मोदी ने घेलो साब की तारीव कि उनकी सराना करी उनको फोलो करने के लिए देखिए प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी इस समय वट वर्क्स के समान है उनका दस्चिकोन यही है कि राजे सरकार को प्रोसाइट करें नहीं कि राजे के मुख्य मंतर जी के लिए जो कभी एक लाग करोड का पेकेज मांगते हैं आज अगर मैं उनसे सवाल खड़ा करू कि आप केंदर सरकार से मांग कर रहे हो आज आपके खुद की वार्सिक योजना तो एक लाग सोड़ा जार करोड की आपने बनाई अलगला मदों में आपने पैसों को बांटा आपने अपने खुद की एन्वल प्लान को में से कितना पैसा इस कोविड को दिया यह तो बताए राज्य सरकार ने स्पेशल पैकेज क्यों नहीं दिया करनाटका दे सकता है मदब पर दे सकता है दूसरे सूबे दे सकता है तो क्यों नहीं आप भी उसी तर्द पर स्पेशल पैकेज के माद्यम से राज्य के धोगों को गती देने के लिए राज्य के प्रवसे शर्मिकों क को स्वालम्बित करने के लिए राज्य के लोग जो दूसरे लोग हैं जो बीपील है जो मध्यमवलगी लोग हैं उनको उनको इस समय के अंदर जो उनको अपने रोजी रोटी और उनको आम वेक्ति के तरह जीवनी वापन करे के लिए क्यों नहीं साहता देते कौन मना करता है नहीं से लुट जो पेकेज मौदी सरकार नहीं दिया तांस दिन उस पे उसका विसले संदी चला है कि असा कहा ज़रा है कि मिडिल क्लास को तो पुछ मिला ही नहीं ना लोगर क्लास को कुछ मिला और लोन मिला है पैसे की जुरूत है कॉंगर्स लगातार करें उनको सीधा प इस कोविद के लोक डाउन के चोथे चर्ण में कांग्रेस के नेता उनको समझ में आया कि अब उनको कुछ मांग करनी चीए जब देश के जीडीपी का साड़े दस परसंट 20 लाक क्रोड का पेकेज आया तब उनको ध्यान में आया कि इस आतम निर्वर भारत के में एक तरह स से वापिस इस चुनोती के अंदर भी अवसर ढूंडने का काम केंदर की सरकार कर रही है हर वरक को स्वलंबित करने केंदर की सरकार की योजना है हर वरक को छुने वाला ये पैकेज दिया है तब उन्होंने ये राग अला अपना सुरू किया है मैं समझता हूं एक मध्यम व तक का एक तरह से लोन देने की बात तांकि वो वाफिस अपने रोजमर्रा के काम को प्रारम कर सके MSME की परिवासा जिस परकार को बदली है मैं समझता हूं उसमें सारा छोटा व्यापारी जो मध्यमबर की व्यापारी है वो उसके अंदर सामिल हो रहा है जो पैकेज दिया गया है तीन लाग करोड का उसका अलाब भी निस्चित तोर पर मिलेगा आज जो हमारा किसान है आज किसान को दो लाग करोड रुपे किसान क्रेडिट कार्ड के को और अथरिक देने की बात करनी है तीस अजार करोड रुपे सही कह रहे तागा रिंड किसान को और मिले कि सारी बातों को जब व्यापक तोर पर हम दश्चित तोर पर उसके अंदर मद्यम वर्क से लेकर निमन वर्क के सब को किस प्रकार आर्थिक्स वालंबन के साथ वापिस वो पुने खड़े हो और वाप वापिस अपने अपने हускार से, अपने मैंद से, वापिस किस प्रकार अपने वह जीवन को पट्री पर लास्के इस प्रकार आतम निर्बर भारत के इस पैकेज्ज के साथ के अंदर सरकार ने किया है मैं समझता हूँ कितने भी चुनोतियां ही होगी अलगलक समय पर सुनोतियां कई बार आती है पर ये पहला मोका है जब 20 लाक क्रोड यानि पूरी हमारी GDP का 10.5% पैसा इस परकार के वेस्पिक महामारी के मुकाबले के अंदर सरकार दे और राजस्तान सरकार को भी इससे सबक लेना चाहिए उनको भी अपने GDP का 10% नहीं तो 5% पैसे का भी पैकेज अगर दे तो मैं उनको साधूबा दूँगा राटर सब लोकडाउन जब पहली पर लगा था तो चार गंटे के अंतराल में लोकडाउन लगा दिया गया और कहा गया कि जो जाया है वह ही रुख जाया है जब हमारे यहां कोरोना की सुरूआ थी अभी कोरोना अपने चरम पे जा रहा है पीक बढ़ रहा है और इत्ते सारे मरीज इत्ते से आहट थी हिंदूस्तान पहला राज्य था पहला देश था जिन्होंने लोकडाउन करने में पहल की थी चोईस मार्च को आप देख रहे हैं अमेरिका सबसे विक्सित देश है और अमरीकाने के राजपती ने लोकडाउट और लोकडाउन की बात को एक तरह से ऐस्विकार किया था उसका प्रिणाम सामने है आज विक्सित देशों के अंदर करोना से जो मोते हुई है और हिंदुस्तान में जो मोते हुई है दोनों को आंकड़े को देखते हैं तो हमें लोगों का जीवन जो काल कल भी तो हो सकता था उससे बचा हुआ अजो सब कल पीम मोधी के कारेकाल को चे सल पूरे हैं तीस महीं को और ऐसा का जा रहा है कि कई रेलियां और कई तरह का वीज़ेबी तैयारी कर रही है तो इस कोरणा काल में जसन मनाया जाएगा विलकुल ज भारती जनता पार्टी का है परन्तु भारती जनता पार्टी के काम भारती जनता पार्टी के एक साल के अंदर जो अपलब दियां रही उसके बारे में अगर हम आपस में चर्चा करते हैं और डिजिटल और वर्च्वल कांफरेंस के माद्यम से लोगों से बात करते हैं तो यह थे राहेंदर राटोड बीजेपी के सबसे वरिष्ट कद्दा और निता जमीन से चुड़े हुए हमें इन्होंने टाइम दिया प्लटोस के सब आचीत करी इसके लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद बड़ा अच्छा लगा आपसे दूसरी बार बात हो रही है और आपको भी बदाई दरना चाहूंगा कि आप वो सारी बातें कहलवाने की कोशिस करते हैं जो बातें आज राजनीती में कहिने कहीं एहम रखती है बहुत दन्यवाद यह है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठ राजनीती के assuming living का बातें लाजनीती हैं